हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखिए, आज इस सेशन में जो है इंडियन नेशनल congress session कराने वाले हैं और इसको पूरा कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ करंट अफेयर का तो सेशन चल ही रहा है और पी वाई क्यू का क्वेश्चन सेशन भी चल रहा है, तो आप लगातार बने रहिए। और एस पी डी का जो है टोटल क्वेश्चन मैं ऑलरेडी डाल दिया हूँ, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी होगा कि नेशनल इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन क्यों हुआ। तो इसका फॉर्मेशन इसलिए हुआ क्योंकि इंडियन जो थे काफ़ी इंडियन ब्रिटिशर से नाराज़ थे। जो यहाँ के जो इंडियन थे वो ब्रिटिशर से काफ़ी नाराज़ थे और काफ़ी उनमें एक गुस्सा था और वो गुस्सा धीरे धीरे बढ़ते जा रहा था, क्योंकि ब्रिटिशर ने उन पर बहुत जुल्म करे थे, टैक्स वसूल रहे थे, उनको बहुत मारते थे, है ना। और छोटी छोटी बात पे कोई छोटा जुर्म करता था उसको बड़ा जो सज़ा देते, जैसे कोई फॉर एग्जांपल कोई चोरी कर दिया तो उसको उम्र कैद की सज़ा देते थे। तो इस तरह जो है अत्याचार जो कर रहे थे ब्रिटिशर, उनके खिलाफ इंडियन में काफ़ी गुस्सा था और ये गुस्सा बढ़ते जा रहा था, ठीक है, ये गुस्सा बढ़ते जा रहा था। और जब ब्रिटिशर को दिख दिख गया कि गुस्सा काफ़ी बढ़ रहा है तो उनको एक डर लगने लगा था कि अगर फिर से अठारह सौ सत्तावन जैसा क्रांति हो गया तो हमको यहाँ से इंडिया से भागना पड़ेगा, और यही डर उनको सताया जा रहा था। तो इसलिए उन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ। आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति हुआ था तो वो काफ़ी बड़े पैमाने पे हुआ था और उसका मेन फेल होने का मेन रीज़न यही था। अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति हुआ था तो उसका फेल क्यों हुआ था? फेल इसलिए हुआ था क्योंकि इसमें जो है कोई सेंट्रल जो है लीड करने वाला कोई लीडर नहीं मिला था। इसका जो है कोई लीड करने के लिए कोई लीडर नहीं मिला था, इसके चलते ये फेल हो गया था। सब अपने अपने फ़ायदे के लिए लड़ रहे थे, जैसे कि किसान था वो अपने फ़ायदे के लिए लड़ रहा था, कोई ज़मींदार था वो अपने फ़ायदे के लिए लड़ रहा था, है ना। तो सब अपने अपने फ़ायदे के लिए। और बहादुर शाह की ज़फ़र की बात करें और तो उनको उन्होंने आखिर में संभाला था लीड, लेकिन वो अपने फ़ायदे के लिए लड़ा। तो इनका इस अठारह सौ सत्तावन में जो है सेंट्रल लीडरशिप नहीं मिला, इसके कारण फेल हो गया था। लेकिन इंडिया नेशनल कांग्रेस में धीरे धीरे जो लीडर थे वो काफ़ी फेमस हो रहे थे और, और उनका जो है प्यार और सपोर्ट जो है इंडिया के जो पीपल है वो बहुत दे रहे थे। इसके कारण जो है ब्रिटिशर में काफ़ी गुस्सा बढ़ते जा रहा था ब्रिटिशर के खिलाफ। तो इन्होंने इसलिए इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन किया। अगर इनको मालूम होता कि कि इंडियन नेशनल कांग्रेस इतनी फेमस हो जाती और लास्ट में उन्हीं के खिलाफ जो है पीपल को इकट्ठा करके उनको वापस भगाना पड़ता, तो ये इंडियन नेशनल कांग्रेस कभी बनाते ही नहीं। और इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बना था तो ये बना था अठारह सौ पचासी में। कब बना था? अठारह एटी एटी फाइव में। और इस समय जो थे गवर्नर वो थे लॉर्ड डफरिन। कौन थे? लॉर्ड डफरिन थे, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ देता है कि लॉर्ड इंडियन नेशनल कांग्रेस जब बना था उस समय के वाइसराय कौन थे या गवर्नर कौन थे, तो ये हो जाएंगे डफरिन। और <clears throat> अठारह सौ सत्तावन में वायसराय जो हैं लॉर्ड कैनिंग, उन्होंने ये कहा था कि अगर अठारह सौ सत्तावन में छोटा मोटा जो राजा हैं अगर वो सपोर्ट नहीं करते हैं तो हम लोग को इंडिया से भागना पड़ता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल बताने के लिए निज़ाम, हैदराबाद के निज़ाम थे वो सपोर्ट किए थे, एमपी के जो सिंधिया फैमिली जो थे वो लोग सपोर्ट किए थे, पंजाब के जो फैमिली थे, पंजाब के जो राजा छोटे मोटे राजा थे वो लोग ने सपोर्ट किया था, मैसूर के जो राजा थे उन्होंने सपोर्ट किया था, जिसके कारण जो है अठारह सौ सत्तावन जो है दमन कर दिया गया था, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और इसका एक और रीज़न ये है कि आपने देखा होगा कि प्रेशर कुकर जो इसमें खाना बनता है, अगर प्रेशर कुकर में ज़्यादा प्रेशर हो जाए तो वो फट जाता है, इसलिए प्रेशर कुकर हर दो चार मिनट में वो अपना प्रेशर रिलीज करता है, दो चार मिनट में प्रेशर जो है अपना धीरे धीरे रिलीज करता है। उसी तरह ब्रिटिशर ने सोचा कि अगर जो है इंडिया, इंडियन जो है उनका गुस्सा ज़्यादा हो गया तो वो एक तरह से ब्लास्ट के फॉर्म में रूप ले लेगा, इसलिए इन ब्रिटिशर डर गए थे और इसीलिए इनको जो है उन्होंने बोला कि चलो इनको लॉलीपॉप, टॉफ़ी, चॉकलेट छोटा मोटा देते हैं, इसमें ही ये खुश रहेंगे। जो देखिए इसमें भी दो लीडर थे, एक थे एक्सट्रीमिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, जो मार धाड़ थे, और एक थे मॉडरेट, दो लीडर थे। और आपको मालूम है कि दो उन्नीस सौ सात में जो है सूरत स्प्लिट होता है और इसमें जो है ये दोनों बढ़ जाते हैं, एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट दोनों अलग अलग बढ़ जा-, बढ़ जाते हैं। और इसका मेन जो रीज़न यही था कि जो मॉडरेट थे वो पी थ्री पे प्रेयर प्रोटेस्ट पिटीशन पे, प्रेयर प्रोटेस्ट और पिटीशन, ठीक है, प्रेयर प्रोटेस्ट और पिटीशन, यानी इसी पे बिलीव करते थे कि हमको ये प्रेयर करते थे ब्रिटिशर को, माई बाप हमको आज़ादी दे दो, या पिटीशन करते थे, ठीक है। और वही अगर एक्सट्रीमिस्ट की बात करें कि एक्सट्रीमिस्ट की बात करें तो ये लोग बोलते हैं कि नहीं, ब्रिटिश के समय हम हाथ नहीं फैलाएंगे, हम जो है छीन के आज़ादी लेंगे, ठीक है। आपको एक्सट्रीमिस्ट जो थे लाल, बाल, पाल, ये तीन, तीन नाम होते हैं, तीन नाम जो आते हैं ये काफ़ी एक्सट्रीमिस्ट हैं, लाल लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और एक पाल भी थे, ठीक है, बिपिन चंद्र पाल। तो एक्सट्रीमिस्ट मेन रीज़न यही था कि मॉडरेट जो थे वो चाहते थे कि जो प्रोटेस्ट हो वो बंगाल में हो, बंगाल से बाहर ना हो। लेकिन एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि नहीं, हमको मास, मास सपोर्ट करना है, हमको मास का जो सपोर्ट चाहिए, और ये चाहते थे कि बंगाल से बाहर हो। इसलिए उन्नीस सौ सात में, सात में जो है एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट में दोनों अलग हो जाते हैं। तो ठीक है, ये आने वाले, आने वाले में आगे लाइन में देखेंगे। और इसका जो हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से पढ़िएगा, ये हर एक को लाइन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसमें क्या रहा है, Indian National Congress was founded at the Bombay, ठीक है, इन दिसंबर 1885। तो ये याद रखिएगा कि इंडिया इसका कब फाउंडेशन हुआ था, इसका फाउंडेशन जो हुआ था वो हुआ था अठारह सौ पचासी में।
ठीक है। इसके जो अर्ली लीडर थे, मॉडरेट लीडर थे, ये सब जितने अर्ली लीडर जो थे, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, उमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी और सुरेंद्र नाथ बनर्जी, रमेश चंद्र दत्त और सुब्रमण्य, सुब्रमण्यम अय्यर, ठीक है। ये सब मॉडरेट लीडर थे। ये सब किस पे फोकस कर रहे थे? ये फोकस करते हैं कि prayer, P three, P three बोलता है प्रेयर, पिटीशन और प्रोटेस्ट, कि हमको आज़ादी दे दो, ठीक है। और ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है फॉर्म किए गए थे, ये एक रिटायर ऑफिसर थे, ब्रिटिशर रिटायर ऑफिसर थे, इन्होंने फॉर्म किया था। ए ओ ह्यूम नाम है इसका, कभी कभी इनका नाम ही पूछ देता है, एक्टिव, इनका पूरा नाम देख लीजिएगा, ए ओ ए से ए एक्टिव ह्यूम ऐसे कुछ करके नाम है इनका, ए ओ ह्यूम शॉर्ट फॉर्म है। तो कभी कभी इनका पूरा नाम बता पूछ देता है और ऑप्शन में रहता ही नहीं ए ओ ह्यूम, तो जो बच्चे नहीं जानते उनको कन्फ्यूजन हो जाता है, इसलिए आप ये देख लीजिएगा। तो ब्रिटिशर, रिटायर्ड ब्रिटिशर ऑफिसर जो है A O Hume also play a part in the bringing India from the various region together. तो इन्होंने फॉर्मेशन किया था, ब्रिटिशर, रिटायर्ड ब्रिटिशर थे, और formation of Indian National Congress was an effort in the direction of promotion of process of national building. तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जब फॉर्मेशन हुआ और इसका जो फ़ायदा ये हुआ कि ये जो है नेशनल बिल्डिंग में जो है काफ़ी इन्होंने मदद किया। लास्ट में जो है नो डाउट, हालांकि फाउंडेशन जो है मॉडरेट लीडर ने ही रखा है, और लास्ट में जो है एक्सट्रीमिस्ट ने इनमें बढ़ चढ़ के ज़्यादा हिस्सा लिया था। नहीं देखिए, in the effort to reach all region it was decided to rotate the Congress session among the different part of the country. तो congress session जो हो रहा था वो <clears throat> किसी एक पार्टिकुलर एरिया में नहीं, ये लोग चाहते थे कि इसको जो है नेशनल लेवल पर रखा जाए, क्योंकि किसी सपोज that अगर मुंबई में बना हो तो सिर्फ मुंबई में अगर इसका सेशन होता तो ये लगता कि कोई रीजनल पार्टी है, कोई क्षेत्रीय पार्टी है। लेकिन यहाँ के जो इनको जो लीडर थे, मॉडरेट लीडर, उन्होंने डिसाइड किया कि हर साल हम लोग इसका सेशन होगा और जो हर साल होगा वो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में होगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और सबसे पहले जो है, अब आने वाले आगे में बताएंगे। In the effort to reach all region it was decided to rotate the Congress session among the different part of country. जैसे मैंने बताया कि congress session जो है हर बार जो है डिफरेंट पार्ट ऑफ कंट्री में किया जाएगा, हर बार नए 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 नई जगह पे किया जाएगा। पहला मुंबई में हुआ, सेकंड जो हुआ वो कलकत्ता में हुआ, थर्ड मद्रास में हुआ। तो ये आप ध्यान रखिएगा। The president belong to the region other than the where Congress session was being held. तो congress session के जो लीडर होंगे, जो प्रेसिडेंट होंगे, वो जैसे कि suppose that Congress session Bengal में हो रहा है, तो अगर बंगाल में congress session हुआ हो रहा है तो प्रेसिडेंट जो होगा वो बंगाल से नहीं होगा, बंगाल के अलावा कहीं और से होगा। जैसे बंगाल में हो रहा है तो गुजरात का लीडर होगा, चाहे मद्रास का लीडर होगा, ठीक है। अगर महाराष्ट्र में हो रहा है तो बंगाल के रीजन, बंगाल का होगा, ठीक है, बंगाल का जो है प्रेसिडेंट बनेगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि जहाँ सेशन हो रहा है वहाँ का लीडर नहीं होगा, किसी और प्लेस का लीडर, लीडर होगा। और जैसे अभी गवर्नर की बात करें तो गवर्नर में क्या होता है, गवर्नर में भी यही होता है कि अगर आप गवर्नर किसी को आप बनाना चाहते हैं तो वो उस स्टेट का नहीं होगा, है ना। गवर्नर अगर किसी का आप बनाना चाहते हैं ना तो वो स्टेट का नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप बिहार में किसी को गवर्नर बनाना चाहते हैं तो जो गवर्नर होगा वो बिहार का नहीं होना चाहिए, वो कोई और स्टेट का उसका रेसिडेंट होना चाहिए। जैसे कि यूपी का हो जाए, चाहे महाराष्ट्र का हो जाए, हो गया, हो गया, चाहे फिर एमपी का हो गया। वही अगर यूपी का गवर्नर बनाना हो तो यूपी से नहीं होगा, ठीक है। बिहार का गवर्नर बनाना है तो बिहार से नहीं होगा, और यूपी का गवर्नर बनाना है तो यूपी का गवर्नर, यूपी का मेन, मेन उसका रेसिडेंट जो है यूपी में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। ठीक उसी तरह जो है congress session में भी यही हुआ कि अगर जो congress session होगा वहाँ का प्रेसिडेंट वहाँ का नहीं बनेगा। नेक्स्ट देखिए, हाँ तो ये हो गया कि हर बार जब मीटिंग होगा तो नए प्लेस पे होगा, नए जगह पे होगा, नए स्टेट में होगा, और जो वहाँ के लीडर होंगे वो जिस स्टेट में होगा वहाँ के लीडर वहाँ से बिलोंग नहीं करेगा, ठीक जैसे गवर्नर होता है आज की फॉर्म में, ठीक है। तो देखिए इसका पहला सेशन जो हुआ था वो होता कहाँ, बॉम्बे में। पहला सेशन कहाँ हुआ था, बॉम्बे में। अठारह सौ पचासी का पहला सेशन हुआ था बॉम्बे में, और इसका जो प्रेसिडेंट है वो डब्ल्यू सी बनर्जी बने थे, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी, उमेश चंद्र बनर्जी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया, याद करना पड़ेगा आपको। दो चार सेशन इसमें एक भी लाइन को आप मिस नहीं कर सकते, और एक भी लाइन को बिना मैं डिटेल एक्सप्लेन किए मैं आगे बढ़ नहीं सकता, क्योंकि हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। आप चाहे state pcs का एग्जाम दें, रेलवे, बैंकिंग, एसएससी, ठीक है, टीचर, किसी का भी एग्जाम, दरोगा, पुलिस, आपको हर एक क्वेश्चन लाइन को ध्यान से पढ़ना है। तो पहला सेशन कहाँ हुआ था, बॉम्बे में हुआ था। देखिए पहला सेशन होने वाला था पुणे में, लेकिन हुआ नहीं पुणे में। क्यों? यहाँ पे एक प्लेग होता है, प्लेग बीमारी होता है जो चूहे हुए से काटने से जो फैलता है, है ना। और ये उस समय ये बहुत खतरनाक बीमारी होता है प्लेग। प्लेग जो है ना बहुत खतरनाक बीमारी होता है, इसमें बहुत आदमी का डेथ हो गया था उस समय। तो अभी था नहीं, जैसे कि अभी कोरोना है, कोरोना का भी वैक्सीन आ गया तब ना, नहीं तो, तो दो साल से एक साल से तो एक दो साल से तो लॉकडाउन ही लगा रहता था, क्योंकि इसका वैक्सीन ही नहीं। ठीक उसी तरह एक उस समय महामारी फैला था, उसका नाम था प्लेग। तो इसलिए पुणे में सेशन ना होकर बॉम्बे में सेशन हुआ था। सेकंड सेशन देखिए, second session held at Calcutta. जैसे कि देखिए अगर हम बिहार इंडिया का नक्शा बनाएं तो इंडिया का नक्शा, नक्शा कैसे बनाएगा, ऐसे, ये गुजरात हो गया है ना, ठीक है। तो पहला जो सेशन हुआ था वो बॉम्बे में हुआ था, ठीक है। दूसरा जो हुआ था देख लीजिए, दूसरा हुआ था कलकत्ता में, दूसरा जो हुआ था कलकत्ता यानी बंगाल यहाँ पे कहीं पे है, और तीसरा जो हुआ था मद्रास, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसको आप ध्यान रखिएगा। मैं आपको मैप, मैप से भी बता दूंगा, देखिए मैप से बता ही देता हूँ। इंडिया का मैप, इंडिया का मैप देखते हैं। मैं जो सोच, हाँ देखिए इसमें बताता हूँ, ये महाराष्ट्र रहा, ये महाराष्ट्र, ठीक है, ये महाराष्ट्र है ना। तो पहला जो सेशन हुआ था महाराष्ट्र में हुआ था, दूसरा हुआ था बंगाल में, ठीक है, ये दूसरा सेशन हुआ था। और थर्ड जो हुआ था वो था मद्रास में, ठीक है, तो इधर हुआ था। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। वही अगर ने, नेक्स्ट सेशन की बात करें कि सेकंड सेशन तो आपको मालूम चल गया कि मैं कलकत्ता में हुआ था। थर्ड सेशन का बात करें तो थर्ड सेशन एट्टी एटी सेवन में हुआ था, पचासी में हुआ बॉम्बे में, छियासी में हुआ कलकत्ता में, और सतासी में हुआ था कहाँ, मद्रास में। और इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो सैयद बदरुद्दीन तैयब जी। और ये इस फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कब हुए थे कांग्रेस के, तो ये अठारह सौ सतासी में है। और कहाँ पे लीड किया था, तो इन्होंने प्रेसिडेंट किया था, तो ये मद-, मद्रास में, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। फोर्थ सेशन की बात करें, फोर्थ सेशन जो हुआ था वो इलाहाबाद में हुआ था, ठीक है। फोर्थ सेशन जो हुआ था इलाहाबाद में। और एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इलाहाबाद में कांग्रेस का कितने सेशन हुए, आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो फोर्थ सेशन इलाहाबाद में हुआ था और ये अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था। इसके प्रेसिडेंट जो थे जॉर्ज एल, ठीक है, जॉर्ज एल। और ये पहले इंग्लिश प्रेसिडेंट थे, ठीक है। पहला जो प्रेसिडेंट थे कांग्रेस नेशन के वो थे डब्ल्यू सी बनर्जी। सेकंड जो थे दादा भाई नौरोजी, ठीक है, ये बहुत है इंपॉर्टेंट है, इनको grand man, grand old man कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने ये इंडिया के बाहर रह के जो है इन्होंने इंडिया को, ब्रिटिशर को ये बताया कि देखिए इंडिया में कितना जुल्म सितम कर रहे हैं, इंडिया को कितना दबा रहे हैं, इंडिया को, इंडिया के लोगों को खून चूस रहे हैं, ठीक है, लंदन में। तो ये दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी थे। नेक्स्ट देखिए, तो फोर्थ सेशन कौन किसने प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंटशिप किया था, तो ये जॉर्ज एल थे और ये फर्स्ट इंग्लिश प्रेसिडेंट थे, ठीक है। और नेक्स्ट बातें, अब ये तो चार तो लगातार हो गया। अब जो मेन मेन इंपॉर्टेंट सेशन है वो यहाँ पे दिया हुआ, जैसे अठारह सौ छियानवे हुआ कलकत्ता हुआ, और इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो रहमतुल्लाह सयानी, ठीक है, रहमतुल्लाह सयानी जो थे इसके प्रेसिडेंट थे। और इस, इस समय ही वंदे मातरम, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वंदे मातरम जो सॉन्ग है उसको गाया गया, ठीक है। अच्छा एक क्वेश्चन मैं और मैं आपसे पूछ रहा हूँ, नेशनल सॉन्ग, राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत में आपको डिफरेंस बताना है कि नेशनल सॉन्ग किसको बोलते हैं। तो नेशनल सॉन्ग तो आपको मालूम चल गया कि वंदे मातरम को बोला जाता है, और नेशनल राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत किसको बोल, बोला जाता है, ये आपको बताना है। तो अठारह सौ छियानवे में के जो प्रेसिडेंट थे वो थे रहमतुल्लाह सयानी। और जो इसमें जो है पहली बार वंदे मातरम गाया गया किसके द्वारा, तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको याद करना पड़ेगा, ये बार बार रिवाइज कर ले, कम से कम मिनिमम पाँच से दस मिनट पर देखिएगा ये वीडियो को, रिवाइज कीजिएगा तो आपको ऑटोमेटिक याद आ जाएगा। अठारह सौ छियानवे में रहमतुल्लाह सयानी थे प्रेसिडेंट, वंदे मातरम सॉन्ग गाया गया और किसके द्वारा, तो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा, ठीक है। नाइनटीन नाइन्टी में देखिए प्रेसिडेंट जो थे वो थे रोमेश चंद्र दत्त, आर सी दत्त। और इसमें क्या हुआ था, तो इनमें जो है demand for permanent fixation of land revenue, तो लैंड रेवेन्यू का जो है इसमें जो है फिक्स किया गया था कितना जो है डिमांड लैंड रेवेन्यू होगा। नेक्स्ट में देखिए उन्नीस सौ एक में, तो उन्नीस सौ एक में जो है कलकत्ता सेशन कहाँ हुआ था, तो कलकत्ता सेशन हुआ था। इसका प्रेसिडेंट कौन थे, तो इनका नाम था दिनशा ए वाचा, ठीक है, दिनशा ए वाचा। और first time Gandhi ji appear in the this Congress, तो ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है कि पहले बार, पहली बार देखिए गांधी जी तो उन्नीस सौ पंद्रह में आए थे इंडिया में, ठीक है, लेकिन उससे पहले भी इंडिया में congress session वो अटेंड कर चुके थे। तो वो कब किए थे, तो उन्नीस सौ नौ में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गांधी जी पहला सेशन कब अटेंड किए थे, तो वो किए थे उन्नीस सौ नौ में। उसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो दिनशा ए वाचा। तो इसमें पहली बार Gandhi ji appear on the Congress platform, तो ये आप याद रखिएगा। उन्नीस सौ पाँच देखिए, उन्नीस सौ पाँच में गोपाल कृष्ण गोखले ने प्रेसिडेंटशिप किया था, ठीक है। उन्नीस सौ पाँच में बनारस सेशन हुआ था और इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो ये थे गोपाल कृष्ण गोखले। और इसमें क्या हुआ था, तो इसमें स्वदेशी मूवमेंट अगेंस्ट गवर्नमेंट हो गया। उन्नीस सौ पाँच में तो आपको पता है कि बंगाल का डिवाइड हो रहा था और इसमें ये निर्णय लिया था कि हम स्वदेशी मूवमेंट करेंगे और स्वदेशी बाइकआउट करेंगे, है ना, विदेशी कपड़ा है उसको जलाएंगे और स्वदेशी को अपनाएंगे। तो इसमें रेजोल्यूशन पास हुआ था कहाँ पे, बनारस में। और इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो गोपाल कृष्ण गोखले। मैं क्वेश्चन इसलिए बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपकी माइंड में बैठ जाए और आपको याद हो जाए। तो उन्नीस सौ पाँच का जो आंसर ये हो जाए, जो प्रेसिडेंट थे बनारस में सेशन हुआ था और इसके प्रेसिडेंट थे गोपाल कृष्ण गोखले। और इसमें क्या हुआ था, तो इसमें जो है स्वदेशी मूवमेंट को अपनाया गया था। उन्नीस सौ छः में दादा भाई नौरोजी फिर से प्रेसिडेंट बने थे, क्यों कि इस समय ही मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में जो है थोड़ा सा अनबन हो गया था और मॉडरेट चाहते थे कि एक्सट्रीमिस्ट के जो है, एक्सट्रीमिस्ट जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट ना बने, इसलिए उन्होंने दादा भाई नौरोजी का नाम दिया था कि हम इनको बनाना चाहते हैं। और दादा भाई जो नौरोजी थे वो दोनों के प्रिय थे, चाहे मॉडरेट हो चाहे एक्सट्रीमिस्ट हो, दोनों इनको खूब मानते थे, इनको बहुत सम्मान दे रहे थे। इसलिए इन उन्नीस सौ छः में जो है दादा भाई नौरोजी ने प्रेसिडेंटशिप किया। और ये कब की, कहाँ हुआ, तो ये कलकत्ता में हुआ था। इसमें क्या हुआ था, तो इसमें सेल्फ, सेल्फ स्वराज, स्वराज जो है अपनाया गया था, सेल्फ गवर्नमेंट, और इसी को बोलते हैं सेल्फ रूल। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, पहले पूछ जाएगा क्वेश्चन में कि सेल्फ रूल कौन सा सेशन, सेशन में अपनाया गया था, तो ये 1906 में, ठीक है। Adopted four resolution on Swaraj self government, boycotted movement भी, और स्वदेशी एंड नेशनल एजुकेशन, तो ये अब ध्यान रखिएगा। 1907 में देखिए, 1907 में है सूरत स्प्लिट हो गया, 1907 काफ़ी फेमस है, और इसके जो प्रेसिडेंट थे राज बिहारी बोस, ठीक है। जब 1906 में दादा भाई नौरोजी बने और 1907 में जो है फिर से एक्सट्रीमिस्ट जो है चाहते थे कि कोई एक्सट्रीमिस्ट लीडर जो है वो बने इसका प्रेसिडेंट, लेकिन मॉडरेट चाहते थे कि इसमें से प्रेसिडेंट जो है एक्सट्रीमिस्ट नहीं बने। तो क्यों? क्योंकि अगर एक्सट्रीमिस्ट बना कोई लीडर तो वो तो कहेगा कि हम पूरे इंडिया को शामिल करेंगे और मार धाड़ एक्शन, मतलब मॉडरेट का, मॉडरेट का क्या था, प्रेयर पिटिशन प्रोटेस्ट, यही तीन था रीजन कि हम प्रेयर करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे और पिटिशन करेंगे और नॉन वायलेंस नहीं करेंगे। लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट थे वो बोलते थे कि हम नॉन वायलेंस करेंगे, ठीक है, मतलब हिंसा करेंगे और हिंसा हम छीन के आज़ादी लेंगे ब्रिटिशर से। यही कारण था कि मॉडरेटर चाहते थे कि इसका जो है नहीं बनना दें प्रेसिडेंट, ठीक है। तो उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ सात में जो है इसके प्रेसिडेंट रास बिहारी बोस बने और सोल, अ, स्प्लिट हुआ किसका, कांग्रेस और मॉडरेट, कांग्रेस में मॉडरेट ऑन एक्सट्रीमिस्ट का, ये दोनों जो है अलग-अलग हो गए, यानी कांग्रेस में ही एक डिवीज़न बन गया, ठीक है, कांग्रेस का दो पार्ट हो गए। नहीं देखिए, और ये कांग्रेस, अ, जो स्प्लिट हुआ है उसके बाद ये मिलते हैं लखनऊ सेशन में, ये दोनों वापस मिल भी जाते हैं, क्योंकि भाई आखिर दोनों तो इंडिया के ही लड़ रहे थे, दोनों फ्रीडम, इंडिया का फ्रीडम के लिए ही लड़ रहे थे, और दोनों का, हालाँकि दोनों का पाथ अलग-अलग था। एक मॉडरेट का अलग था कि हम प्लेयर पिटिशन प्रोटेस्ट करेंगे, वही एक्सट्रीमिस्ट का अलग था कि हम हिंसा करेंगे, इनका आज़ादी लेंगे। लेकिन मेन मकसद क्या था, तो मेन मकसद था उनको इंडिया को आज़ादी देना। तो उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ सोलह में जो है फिर लोग मिल भी जाते हैं। आने आगे पढ़ते हैं। देखिए 1910 में जो है इलाहाबाद सेशन हुआ था और इसके जो प्रेसिडेंट थे सर विलियम वेडरबर्न, ठीक, और इसमें जो है M A Mohammad Ali Jinnah decried the separate electorate system introduce in the act 1909। तो देखिए 1909 में तो आपको मालूम है कि मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म आया था, और लॉर्ड जो मिंटो हैं उनको कहा जाता है क्या, फादर ऑफ कम्युनलिज्म बोलता है। लॉर्ड मिंटो को जो है फादर ऑफ कम्युनलिज्म बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि यहीं से है डिवाइड एंड रूल शुरू हो जाता है। 1905 में जब बंग-, बंगाल डिवाइड हो रहा था उसमें जो हिंदू मुस्लिम आपस में गले होकर ल-, रो रहे थे और दोनों गा-, वंदे मातरम गाना भी गा रहे थे। और इसलिए जब यहाँ पे ब्रिटिशर ने देखा कि अरे हिंदू मुस्लिम यूनाइट हो जाएंगे तो अब तो हमको यहाँ से भागना पड़ेगा। तो यहाँ से उन्होंने डिवाइड एंड रूल का जो है शुरू खेला कर दिया था। और 1909 में मॉन्टेगू मिलर रिफॉर्म आता है, 1919 में जो है मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आता है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो 1910 में जो है देखिए मोहम्मद अली जिन्ना जो थे शुरू से एक्सट्रीमिस्ट नहीं थे, शुरू में तो इन्होंने इसका अपोज किया था। जैसे कि यहाँ पे जो है 1909 में जो है मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म आया था तो इसको अपोज किया था, इसके इसको अपोज किया था। और जब 1920 में जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो रहा था और खिलाफत मूवमेंट को जब मिलाया जा रहा था एक दूसरे में, तो उन्होंने गांधी जी से कहा था कि आप जो है राजनीति को राजनीति में रिलीजन को बीच में मत लाइए, और उसमें ये पार्टिसिपेट भी नहीं किए थे। लेकिन कहा जाता है कि जैसा दोस्त बनाओगे, जैसा फ्रेंड बनाओगे, जिस माहौल में आप रहोगे उस तरह में उसमें ढलना पड़ेगा। तो जब ये मुस्लिम लीग बनता है और उसके साथ उनके लीडर के साथ जब उनके सपोर्ट में आते हैं तब इनका जो है माइंड चेंज हो जाता है। तो ये तो ये आप ध्यान रखिएगा कि 1909 में के खिलाफ सेपरेट इलेक्टोरेट लाया जाता है। जब 1909 में सेपरेट इलेक्टोरेट आता है उसके खिलाफ जो है एम ए जिन्ना होते हैं, ठीक है। ये आप ध्यान रखिएगा। 1911 में 1911 में प्रेसिडेंट थे बी एन धार, और ये कहाँ पर हुआ था तो कलकत्ता में हुआ था। और इसके फर्स्ट टाइम, इसमें फर्स्ट टाइम जो है जन गण मन जो है गाया गया था। तो ये आप ध्यान रखिएगा। मैं देखिए मैं ऊपर में फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ। 1996 में जो है देखिए यहाँ पे 1996 में जो है पहली बार वंदे मातरम गाया गया था, किसके द्वारा, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। और 1911 की बात करें तो पहली बार जन गण गाया गया था। तो आपको मालूम चल ही गया होगा, मैं क्वेश्चन आपसे पूछा था कि राष्ट्रगान किसको बोलते हैं, तो वंदे मातरम को बोलते हैं, और राष्ट्रगीत किसको बोलते हैं, तो ये होता है जन गण मन। तो ये आप ध्यान रखिएगा। 1911 में जन गण मन गाया, गाया गया था और इसके जो प्रेसिडेंट थे बी एन धार, ठीक है, जन गण मन, ठीक है। तो ये हम याद रखिएगा। 1915 में देखिए, 1915 में जो है बॉम्बे में सेशन हुआ था और इसके प्रेसिडेंट थे एस पी सिन्हा। कौन थे? एस पी सिन्हा। बिहार के ये काफ़ी गवर्नर भी रह चुके हैं और पिछले बार bpsc क्वेश्चन में ये पूछा भी था। और इसमें जो है constitution of, constitution of the Congress was altered to admit the delegate from the extremist action, यानी वही एक्सट्रीमिस्ट सेशन से अलग हो गया, congress session जो है अल्टर्ड हो गया एक्सट्रीमिस्ट सेशन से। उन्नीस सौ सोलह में देखिए, 1916 के जो प्रेसिडेंट थे एस सी मजमूदार, ठीक है, और ये कहाँ हुआ था 1916 में, तो लखनऊ में हुआ था। और इसमें क्या क्या हुआ था, तो इसमें दो फैक्ट हुआ है।
एक वो है लखनऊ पैक्ट, क्या हुआ है, एक लखनऊ पैक्ट हुआ है और एक वो है लखनऊ सेशन हुआ है, ठीक है। तो दोनों अलग अलग हैं, एक है लखनऊ पैक्ट, ठीक है, और एक है लखनऊ सेशन। तो लखनऊ सेशन देखिए इसमें बता रहे हैं, पहला देखते हैं unity between the two faction moderate and extremist Congress. तो लखनऊ सेशन जो हुआ था उसमें जो है ये दोनों जो है इनमें सुलह हो गया था, जो एक्सट्रीमिस्ट थे और जो मॉडरेट थे ये दोनों का सुलह हुआ था। वो किसमें हुआ था, तो लॉन्ग कांग्रेस लखनऊ सेशन के तहत। वही अगर लखनऊ पैक्ट की बात करें तो ये जो साइन हुआ था ये कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग के बीच में हुआ था, क्योंकि शुरू में तो मुस्लिम लोग हाल-, हालांकि लड़ रही थी मुस्लिम के खिलाफ, मुस्लिम के लिए, लेकिन उनका भी तो दुश्मन जो था वो अंग्रेजी था। तो इनमें भी समझौता हुआ कि देखिए हमारा तो मेन मकसद है कि इंडिया को आज़ाद करना है, है ना। तो लास्ट में जो है जब देखा कि ब्रिटिशर जो है दोनों डिवाइड एंड रूल का गेम खेल रही है, तो इनको भी ध्यान आया कि हमको मिल जाना चाहिए। और लखनऊ सेशन में जो है मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट मिल जाते हैं और लखनऊ पैक्ट से जो है कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग मिल जाती है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, वही यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए लखनऊ सेशन में जो हुआ था वो तो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट दो मिले थे, और लखनऊ जो पैक्ट हुआ था उसमें जो है कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग जो है मिली थी, ठीक है, दोनों में समझौता हो गया था। 1917 में देखिए, 1917 के प्रेसिडेंट थे, हाँ ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें पूछा जा सकता है कि पहली बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के वोमेन कौन थी सेशन का। जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस तो हुई थी अभी तक तो मेल प्रेसिडेंट था, फीमेल प्रेसिडेंट कौन था, इंडिया का पहली फीमेल प्रेसिडेंट कौन थी इंडियन नेशनल कांग्रेस के, तो ये थी Annie Besant, first women president. देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस की कौन थी, तो वो थी एनी बेसेंट। और यही आपसे अगर पूछ देगा कि फर्स्ट इंडियन वोमेन, ठीक है, फर्स्ट इंडियन वोमेन प्रेसिडेंट कौन थे, तो वो हो जाएगी सरोजिनी नायडू। इसमें फर्स्ट वोमेन लिखा हुआ है ना, ये है फर्स्ट वोमेन लिखा हुआ है, फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट कौन थी, तो ये तो सरोजिनी एनी बेसेंट, लेकिन इंडियन वोमेन कौन थे, तो ये हो जाएंगी सरोजिनी नायडू। दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ कि फर्स्ट वोमेन प्रेसिडेंट कांग्रेस की कौन थी, तो वो थी एनी बेसेंट। और एनी बेसेंट इंडिया की नहीं थी, वो बाहर की थी। और ये इन्होंने काफ़ी इंडिया के लिए आज़ादी के लिए काफ़ी बढ़ चढ़ के हिस्सा लिए थे, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो 1917 में पहला ऐसा सेशन था जिसमें पहली बार वोमेन प्रेसिडेंट बनी थी। और 1918 का देखें तो 1918 में एक स्पेशल सेशन आया था। स्पेशल सेशन जैसे कि कोई सपोज दैट कोई इमरजेंसी हो गया, तो इमरजेंसी के लिए पार्लियामेंट सेशन तो बुलाया जाएगा ना। मान लीजिए पार्लियामेंट सेशन है, कहीं अभी छुट्टी चल रहा है, तो उसमें जो है स्पेशल सेशन है तो स्पेशल सेशन आज मिलता है, उस तरह स्पेशल सेशन बनाया गया, बुलाया गया। और इसके जो प्रेसिडेंट थे वो सैयद हसन इमाम थे। और the session was covered to deliver the contention Monto. देखिए 1909 में जो है, 1919 में जो है मोंटेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था, और इससे पहले इसका तो फॉर्मेशन तो पहले ही हुआ था ना, हालांकि लागू इन्फॉर्मेशन 1919 में हुआ था, ठीक है। तो उसी को बाइकआउट, उसका बाइकआउट करने के लिए, उसके बाइकआउट करने के लिए जो है ये सेशन बुलाया गया था। और 1918 के मालूम चल गया सैयद ह-, हसन इमाम थे। और 1919 का देखिए, उन्नीस सौ, 1919 में जो है अमृतसर में हुआ था। और इसके जो प्रेसिडेंट थे मोतीलाल नेहरू। ये मोतीलाल नेहरू कौन है? ये जवाहरलाल नेहरू के फादर हैं। ये कौन है? जवाहरलाल नेहरू के फादर हैं मोतीलाल नेहरू। और ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और Congress extend support to Khilafat movement, यानी कांग्रेस जो है खिलाफत मूवमेंट को सपोर्ट किया था। और इसके बाद ही जो है खिलाफत मूवमेंट और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है ये दोनों को, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को गांधी जी ने एक अपॉर्चुनिटी की तरह लिया कि मुस्लिम का भी सपोर्ट मिल जाएगा और इधर हिंदू का भी सपोर्ट मिल जाएगा। हालांकि मैं जैसे मैंने ऊपर इसी वीडियो में आपको बताया था कि इसके खिलाफ थे कौन, एम ए जिन्ना। लेकिन जब इंडियन नेशनल मुस्लिम लीग के लीडर के, के साथ जब मिल जाते हैं, जब उनका दोस्ती हो जाता है, तब वो भी एक्सट्रीम कॉम्युनल बन जाते हैं। और लास्ट में तो इतना वायलेंस होता है, इतना राइट्स होता है कि जिसको रोक पाना बहुत मुश्किल होता है। और उसको लास्ट में जो है इंडिया के दो टुकड़े करने पड़ते हैं ना, ये आप ध्यान रखिएगा। तो उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस का जो प्रेसिडेंट थे वो थे मोतीलाल नेहरू। और इसमें क्या हुआ था, तो खिलाफत मूवमेंट का जो है सपोर्ट किया गया था। और 1920 में भी फिर से स्पेशल सेशन बनाया गया था और इसके जो प्रेसिडेंट थे लाला लाजपत राय, ठीक है। अगर इसी में आप मैं एक, एक क्वेश्चन आपसे पूछ दूं कि बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक जो है कौन सा सेशन जो है प्रेसिडेंट बने थे, तो ये एक, यही एक मात्र थे जो congress session के प्रेसिडेंट नहीं बने थे, ठीक है। ये ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा हुआ दोस्तों कि बाल गंगाधर तिलक ने कब कांग्रेस के प्रेसिडेंट बने थे, तो वो कभी नहीं बने थे, ठीक है। तो 1920 में जो प्रेसिडेंट बने थे वो थे लाला लाजपत राय। और ठीक है, इसमें जो है Mahatma Gandhi move to non cooperation movement resolution, और महात्मा गांधी जी ने खिलाफत मूवमेंट और नॉन कॉपरेशन को मूवमेंट को मिला दिया था और एक दोनों को अपॉर्चुनिटी के रूप में लिया था, ठीक है। 1920 में देखिए, 1920 में दो सेशन हुआ था और फिर से एक नागपुर सेशन हुआ था जिसका प्रेसिडेंट थे सी विजय राघवाचार्य, ठीक है। और इसके प्रेसिडेंट थे सी विजय, विजय राघवाचार्य। और इसमें क्या हुआ था, तो reconstitution of working committee of Congress in linguistic basis.
तो लिंग्विस्टिक बेसिस पे जो है वर्किंग कमेटी जो है काम करेगा। और M A G Mohammad Ali Jinnah left the Indian National. देखिए यहाँ से इस जो है ये कम्युनल होना शुरू हो जाता है, ठीक है। मोहम्मद अली जिन्ना जो है यहाँ से 1920 में भाग नहीं लेते, यहाँ से इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस को छोड़ देते हैं। 1922 देखिए, 1922 जो है, 1922 जो है कहाँ हुआ था? तो गया में हुआ था। गया भी बिहार में है। और ये इसका नंबर पूछेगा, अगर bpsc का एग्ज़ाम दीजिए दे, दे रहे हैं इस बार तो इसका नंबर भी पूछ जाता है कि कौन सा नंबर का था, तो 37 नंबर का था। और इसके जो प्रेसिडेंट थे सी आर दास थे। और देख लीजिए, C R Das and other leader broke away from the I N C and formation of Swaraj party. तो देखिए इसमें आपको कुछ बताना मैं भूल गया, 1920 जब सेशन हो रहा था, 1920 में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था, तो एक चौरी चौरा घटना होती है। चौरी चौरा कब घटना होती है? तो 1922 में चौरी चौरा घटती है, 4 फरवरी, ठीक है। और 4 फरवरी 1922 में जो घटना घटती है तो वो वायलेंस होती है। और जैसे पुलिस ने, जैसे प्रोटेस्ट चल रहा है तो पुलिस ने आके लाठीचार्ज कर दिया। अब उस भीड़ ने गुस्सा होके उस पुलिस वाले को थाना में बंद करके उस थाना को आग लगा दिया। और जब थाना को आग लगाया तो गांधी जी ने देखा कि वायलेंस होना शुरू हो गया, तो गांधी जी ने अपना नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया था, ठीक है। 5 फरवरी 1922 को जो है विड्रॉ कर लिया था। और विड्रॉ करने के बाद जो है कई बहुत से ऐसे लीडर थे जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिए थे। जब वो, जब जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का सस्पेंड हो गया तो वो गांधी जी के खिलाफ गुस्सा हो गए और उन्होंने एक अलग अपना पार्टी का गठन किया। तो जैसे कि 1922 में जो गया सेशन में हुआ था, और यहाँ से I N C Indian National Congress से अलग होकर एक स्वराज पार्टी बनाया गया था। स्वराज पार्टी किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा बनाया गया था। और इसके प्रेसिडेंट जो थे सी आर दास थे और सेक्रेटरी जो थे वो थे मोतीलाल नेहरू। तो ये आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें मैं एक और ऊपर बताना भूल गया क्योंकि इसमें नहीं दिया हुआ है। देखिए 37 सेशन जो 1922 में हुआ था वो तो गया में हुआ था, लेकिन इसमें एक और सेशन हुआ था। देखिए यहाँ पे 1912 में, उन्नीस सौ उन्नीस सौ ग्यारह तो हो गया, 1912 में सेशन हुआ था कहाँ पे? बांकेपुर, ठीक है, बांकेपुर में। और इसका जो, और इसका जो प्रेसिडेंट थे वो थे, बांकेपुर कहाँ है? ये पटना में है। और इसका जो प्रेसिडेंट थे वो थे आर एल मुधोलकर, ठीक है, आर एन मुधोलकर थे, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, बिहार से bpsc के लिए तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा हुआ है। तो ये कौन सा सेशन था? ये था बारहवां, बाईसवां, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा।
ठीक है, नेक्स्ट देखिए, और ये जो सेशन था ये सत्ताईसवां था सेशन, सत्ताईस नंबर का सेशन था। तो BPSC के लिए आपको बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपको याद रखना चाहिए क्योंकि ये भी पूछ देता है। उन्नीस सौ चौबीस देखिए, उन्नीस सौ बाईस तो हो गया सी आर दास हो गया, और इन्होंने अलग पार्टी स्वराज पार्टी का गठन किया उन्नीस सौ तेईस में। कब किया था? तो उन्नीस सौ तेईस में एक अलग पार्टी उन्होंने बनाया था। और उन्नीस सौ चौबीस की बात करें तो उन्नीस सौ चौबीस में प्रेसिडेंट एकमात्र ऐसा कांग्रेस का जो सेशन था जो गांधी जी के द्वारा जो है प्रेसिडेंटशिप किया गया, प्रेसिडेंट बने थे Gandhi ji. Only session presided over the Mahatma Gandhi, ठीक है, एकमात्र सेशन है जिसके प्रेसिडेंट महात्मा गांधी बने थे। ये कहाँ हुआ था? बेलगांव। और बेलगांव कहाँ है? तो ये है कर्नाटका में। कहाँ है? कर्नाटका। तो ये आप ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ चौबीस का जो सेशन हुआ था वो होता बेलगांव में और ये हुआ कर्नाटका में। उन्नीस सौ पच्चीस का देखिए कानपुर, उन्नीस सौ पच्चीस जो है कानपुर में हुआ था। इसके प्रेसिडेंट थे Sarojini Naidu, first India women president. Sarojini Naidu जो है देखिए उन्नीस सौ सत्रह में, जब मैं ऊपर दिखाता हूँ, जब उन्नीस सौ सत्रह में जो है प्रेसिडेंट बनी थी, सोलह में, सत्रह नहीं सोलह, ठीक है, उन्नीस सौ सत्रह में जब प्रेसिडेंट बनी थी तो फर्स्ट वोमेन थी प्रेसिडेंट थी कांग्रेस की, तो वो थी एनी बेसेंट। लेकिन उन्नीस सौ पच्चीस में जो बनी थी वो थी फर्स्ट इंडियन वोमेन, पहले इंडिया का महिला थी जो प्रेसिडेंट बनी थी, वो थी सरोजनी नायडू। और इन्होंने कानपुर में सेशन को प्रेसिडेंट लीड किया था। और ये कानपुर कहाँ है? यूपी में है। बाबा जी, योगी बाबा। तो नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी फाइव की जो प्रेसिडेंट कौन थी? तो सरोजनी नायडू। ठीक, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन देखिए, नाइनटीन ट्वेंटी सेवन जो है इसके प्रेसिडेंट थे डॉक्टर एम ए अंसारी। और इसमें एक रेजोल्यूशन पास हुआ था to use the India troop in China, Iran and Mesopotamia. जो है इंडिया ट्रूप को चाइना और ईरान यूज किया जाएगा, भेजा जाएगा लड़ने के लिए। सॉरी, मतलब जो ब्रिटिशर जो वहाँ भेज रहे थे, जैसे कि जो ब्रिटिशर के ब्रिटिशर ब्रिटिशर के लिए जो लड़ रहे थे वो कौन थे? हमारे इंडियन थे, हमारे भाई थे। और वो जो जो पुलिस थे या जो भी सिपाही जो थे, सिपाही जो थे वो थे इंडियन। और ब्रिटिशर क्या करते थे कि यहाँ से ट्रेन करके वो बाहर ईरान में भेजते थे, चाइना में भेजते थे, मेसोपोटामिया में भेजते थे कि आप किसी दूसरे के खिलाफ, जैसे इंडिया का दुश्मन कौन, सॉरी ब्रिटिशर का दुश्मन फ्रेंच था और डच कंपनी, कंपनी जब शुरू में आई थी तो कई थे, और इन्होंने एक कंपनी कॉलोनी बना, इंडिया को कॉलोनी नहीं बनाया था, कई ऐसे जो कंट्री थे उसको कॉलोनी बनाया था। तो हर जगह ये इंडिया ट्रूप को भेजते थे। लेकिन इसके खिलाफ एक रेजोल्यूशन पास होता है, वो पास होता है उन्नीस सौ सत्ताईस को। इसके जो प्रेसिडेंट होते हैं ये डॉक्टर एम ए अंसारी होते हैं। तो ये आप याद रखिएगा।
Pass resolution against the boycott Simon Commission, उन्नीस सौ साइमन कमीशन का भी बाइकआउट होता है। उन्नीस सौ सत्ताईस में एक रेजोल्यूशन पास होता है और इसमें ही पूर्ण स्वराज जो है एडॉप्ट किया जाता है। उन्नीस सौ अट्ठाईस में देखिए, उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो है मोतीलाल नेहरू थे प्रेसिडेंट और इसमें ही ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस के फॉर्मेशन हुआ था। और इसमें जो कौन थे, तो इसमें थे जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। ये इस समय काफ़ी यंग थे, सुभाष चंद्र बोस जो थे काफ़ी यंग थे और इन्होंने यहाँ तक अब डोमिनियन स्टेटस मांगा जा रहा था कि अब हमको चाहिए डोमिनियन स्टेटस, लेकिन जो यूथ लीडर थे वो चाहते थे कि नहीं अब हमको चाहिए कंप्लीट इंडिपेंडेंस, पूर्ण स्वराज हमको चाहिए, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। और कंप्लीट इंडिपेंडेंस डोमिनियन स्टेटस को अब नहीं एक्सेप्ट कर रहे थे और ये इनको चाहिए अब पूर्ण स्वराज, ठीक है। उन, तो अठारह सौ अट्ठाईस में ये अब याद रखिएगा इसके प्रेसिडेंट थे मोतीलाल नेहरू और इसमें ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस का फॉर्मेशन हुआ था। उन्नीस सौ उनतीस में देखिए, उन्नीस सौ उनतीस में जो है लाहौर सेशन जो हुआ था लाहौर में, और इसके जो प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। और इसी में जो है पास द रेजोल्यूशन पूर्ण स्वराज, देखिए इसमें एडॉप्ट किया गया था कि पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन एडॉप्ट किया गया था, लेकिन जो रेजोल्यूशन पास हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। और civil disobedience movement for the complete independence to be launch, ठीक है। और सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट भी कंप्लीट लॉन्च किया गया और ये कब किया गया? तो छब और इसमें छब्बीस जनवरी को ऑब्जर्व किया गया। ये इतने ओवर कॉन्फिडेंस हो गए थे कि इन्होंने ये कह दिया था कि आने वाले छब्बीस जनवरी को जो है इंडिया आज़ाद हो जाएगा। और लास्ट में जब कॉन्स्टिट्यूशन बनता है छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को, कॉन्स्टिट्यूशन कब बनता है? तो छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, लेकिन इसका लागू कब होता है? तो छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को ये लागू होता है। और इसका मेन रीज़न यही था कि छब्बीस नवंबर को तो बन गया था, लेकिन छब्बीस जनवरी नज़दीक था, तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना हम कुछ दिन रुक जाते हैं और जो हमने जो ये डिसाइड किया था कि छब्बीस जनवरी कंप्लीट पूर्ण स्वराज होगा, इंडिपेंडेंस डे होगा, तो छब्बीस जनवरी को हम इसको इन्फोर्स किए, तो इसका कारण मेन यही था। तो नाइनटीन ट्वेंटी नाइन का हो गया कि जवाहरलाल नेहरू प्रेसिडेंट थे और छब्बीस जनवरी जो इंडिपेंडेंस डे एक्सेप्ट किया गया था और इसमें जो है पूर्ण स्वराज को रेजोल्यूशन पास किया गया था, ठीक है। और सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट भी जो है लॉन्च किया गया था। नाइनटीन थर्टी वन का देखिए, नाइनटीन थर्टी वन में जो है प्रेसिडेंट कौन थे? तो वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। और आपको मालूम है जो वल्लभ भाई जो पटेल थे वो सरदार नहीं थे, लेकिन फिर भी इनका नाम सरदार क्यों पड़ा? तो उन्नीस सौ अट्ठाईस में एक बारदौली सत्याग्रह होता है, बारदौली ठीक है। और इसमें जो है ओमेन ने इनको नाम देता है, सरदार का टाइटल देते हैं। ओमेन जो है इनको सरदार का टाइटल देते हैं, ठीक है। तो 1931 में जो है वल्लभ भाई पटेल प्रेसिडेंट थे और इसका मेन रेजोल्यूशन क्या था, मेन रेजोल्यूशन पास हुआ था, फंडामेंटल राइट पास हुआ था और नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम जो है पास हुआ था। और इस समय जो है गांधी इरविन जो है पैक्ट, क्योंकि मालूम है कि, कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है सिर्फ सेकंड राउंड टेबल में पार्ट लेती है, फर्स्ट और थर्ड राउंड टेबल में पार्ट नहीं लेती है, सिर्फ सेकंड राउंड टेबल में पास ले, पार्ट लेती है। और इसके इंडियन नेशनल कांग्रेस को कौन रिप्रेजेंट कर रहा था, तो वो थे हमारे गांधी जी। बापू, बापू के सामने तो अच्छे अच्छे जो है घुटने टेक देते थे, है ना। तो सेकंड राउंड टेबल में कांग्रेस का रिप्रेजेंट कर रहे थे वो थे महात्मा गांधी। और कौन कहाँ हुआ था, तो ये लंदन में हुआ था। और इसके बाद ही सेकंड राउंड कॉन्फ्रेंस जो है कम्युनल अवार्ड मिलता है रमेश दत्त के द्वारा, सॉरी रमेश दत्त नहीं है, डोनाल्ड है, डोनाल्ड करके नाम है, देख लीजिएगा उनका नाम। तो कम्युनल अवार्ड दिया जाता है। और इसी बीच गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस का थोड़ा अनबन हो जाते हैं और उसके बाद कम्युनल, कम्युनल डिवीज़न के कारण, क्योंकि वो मांग रहे थे कि हमको चाहिए सेपरेट इलेक्ट्रोड, जैसे 1909 में जो है मुस्लिम के लिए सेपरेट इलेक्ट्रोड आता है ना, कि मुस्लिम के लिए सिर्फ मुस्लिम वोट देंगे, उसी तरह जो है वो डिप्राइव क्लास के लिए सुभाष चंद्र बोस जो है वो मांग रहे थे कि हमको भी चाहिए सेपरेट इलेक्ट्रोड चाहिए। लेकिन इन्होंने अनशन में बैठ जाते हैं, गांधी जी अनशन में बैठ जाते हैं, सत्याग्रह करने लगते हैं कि मैं मर जाऊंगा लेकिन मैं सेपरेट इलेक्ट्रोड एक्सेप्ट नहीं करूंगा। इसके बाद ही एक पूना पैक्ट साइन होता है 1932 में ही, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा, सॉरी इससे पहले मैंने बी सुभाष चंद्र बोस बोल दिया था, सुभाष चंद्र बोस नहीं होंगे, डॉक्टर भी भीमराव अंबेडकर के द्वारा और महात्मा गांधी के बीच में एक पैक्ट साइन होता है जिसका नाम होता है पूना पैक्ट, ठीक है। 1934 का देखिए, 1934 जो है इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और इसमें क्या था, तो amendment in constitution in Congress, तो अमेंडमेंट करना है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कांग्रेस में अमेंड करना है। 1936 में जो है इसके प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू देखिए 1929 में भी बने थे, जवाहरलाल नेहरू 1929 ये रहा, और 1936 में भी बने थे जवाहरलाल नेहरू। और ये जो सेशन कहाँ हुआ था, ये सेशन हुआ था लखनऊ में। और to push toward socialist idea by Jawaharlal Nehru, तो जवाहरलाल नेहरू जो थे सोशलिस्ट थे, ये क्या थे या ज़्यादा जो है डिपेंड, ये इनका जो कहना था कि ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्री लगाओ, जब इंडस्ट्री लगेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिलेगा, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्री लगा और रोज़गार मिलेगा ये। और गांधी जी का कहना था कि नहीं, आप रूरल को डेवलप कीजिए, जब रूरल डेवलप हो जाएगा तो अर्बन ऑटोमेटिक अब डेवलप हो जाएगा, जो कि जो माइग्रेशन होता है वो रूरल से होता है, यानी लोकल गांव से होता है, गांव से ही तो शहर जाते हैं ना। तो बोलते हैं कि अगर गांव को ही हम, गांधी जी कहते थे कि गांव को ही अगर हम डेवलप कर दें तो माइग्रेट, जब वहाँ के पब्लिक माइग्रेट नहीं करेंगे और गांव का विकसित होगा, अगर जब गांव विकसित होगा तो शहर भी विकसित हो जाएगा। तो ये दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू था अलग अलग। जवाहरलाल नेहरू सोशलिस्ट थे, इंडस्ट्री पे ज़्यादा फोकस करना चाहते थे, और गांधी जी कहते कि नहीं, आप गांव को डिवाइड डेवलप कीजिए। देखिए नेक्स्ट देखिए नाइनटीन थर्टी सेवन में देखिए, नाइनटीन थर्टी सेवन में जो है फैजपुर सेशन होता है और इसका भी प्रेसिडेंट कौन थे, जवाहरलाल नेहरू। और ये पहली बार जो सेशन होता है वो गांव में होता है, ठीक है, पहली बार जो सेशन होता है वो गांव में होता है। नाइनटीन थर्टी एट में हरिपुरा और त्रिपुरा, ये दोनों बहुत ध्यान रखिएगा, ठीक है। हरिपुरा तो प्रेसिडेंट कहाँ है, तो इसके प्रेसिडेंट कौन थे, तो सुभाष चंद्र बोस थे। और इस समय ही नेशनल प्लानिंग कमेटी जो है सेटअप किया जाता है किसके द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और नाइनटीन थर्टी नाइन में जो है त्रिपुरा में हुआ था, पर यही कहाँ हुआ था ये, तो राजेंद्र प्रसाद इसके प्रेसिडेंट बने थे, क्योंकि नाइनटीन थर्टी एट में सुभाष चंद्र बोस बने, लेकिन नाइनटीन थर्टी नाइन में फिर से सुभाष चंद्र बोस बनते हैं, लेकिन उन्होंने रिजाइन दे देते हैं। रिजाइन देने के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उसके प्रेसिडेंट बनते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। और जब सुभाष राजेंद्र प्रसाद बनते हैं और इसमें जो है Subhash Chandra Bose was re elected but had to resign. देखिए मैं जैसे मैंने बताया कि सुभाष चंद्र बोस जो है उनको वापस से बनाया जाता है, लेकिन वो रिजाइन कर देते हैं। और फिर Rajendra Prasad was past Rajendra Prasad was appointed in his display his his place, यानी उनके जगह पे राजेंद्र प्रसाद को अपॉइंट किया गया है। Subhash Chandra Bose was from forward bloc. Subhash Chandra Bose जो है फॉरवर्ड ब्लॉक का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक का, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस जो है फॉरवर्ड ब्लॉक का फॉर्मेशन करते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। देखिए उन्नीस सौ चालीस में जो है रामगढ़ सेशन होता है और इसके प्रेसिडेंट कौन बनते हैं, तो अब्दुल कलाम आज़ाद, अबुल कलाम आज़ाद। और ये कब तक रहते हैं, तो उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ छियालीस तक रहते हैं, ठीक है, कब तक, उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ छियालीस तक। तो ये आप ध्यान ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ छियालीस तक रहते हैं। तो क्यों कि इस समय ही क्विट इंडिया मूवमेंट आता है, इस समय बहुत कुछ आती है। उन्नीस सौ चालीस में आता है क्या, अगस्त ऑफर आता है, उन्नीस सौ बयालीस में आता है क्रिप्स मिशन, मैं लिख देता हूँ। उन्नीस सौ चालीस में जो है अगस्त ऑफर आता है, उन्नीस सौ बयालीस में जो है, उन्नीस सौ बयालीस में वो क्रिप्स क्रिप्स मिशन आता है, क्रिप्स मिशन आता है। उन्नीस सौ पैंतालीस में जो है वेवल प्लान आता है, ठीक है, वेवल प्लान आता है। और इस समय जो है काफ़ी इंडिया में उथल पुथल हो रहा था और कई जो फेमस लीडर थे उनको अरेस्ट किया जा रहा था, तो इसलिए कांग्रेस का सेशन कर पाना मुश्किल था। इसलिए उन्नीस सौ चार चालीस से उन्नीस सौ छियालीस तक जो है प्रेसिडेंट रहते हैं कौन, तो अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है। और उन्नीस सौ बयालीस में जो congress session, जो क्विट इंडिया मूवमेंट होता है उसको जो है उस समय जो है कई बहुत फेमस लीडर सबको अरेस्ट कर लिया जाता है। और इस समय ही जो जेपी जयप्रकाश नारायण काफ़ी फेमस होते हैं, क्योंकि जो मेन लीडर थे तो उनको अरेस्ट कर लिया गया और जो लीडरशिप जो है जयप्रकाश नारायण जो है ये ले लेते हैं। और एक है अरुणा आसफ अली, ये दोनों इसी समय फेमस होते हैं लीडर, ये आप ध्यान रखिएगा। तो 1940 में हो गया प्रेसिडेंट अबुल कलाम आज़ाद। और इस समय civil disobedient movement to be launch and appointed time, जो civil C D S civil disobedient movement जो है लॉन्च किया जाता है। और उन्नीस सौ इकतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस में this period mark by the quit India movement, ठीक है। तो क्विट इंडिया मूवमेंट जो है इस समय मार्क किया जाता है कि क्विट भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, इस समय ही किया जाता है। और I N royal Indian national mutiny और आई एन ए ट्रायल जो है किया जाता है, इंडिया नेशनल आर्मी का ट्रायल। आपको मालूम है कि इंडिया नेशनल आर्मी जो है ब्रिटिशर के खिलाफ लड़े थी जापान से, है ना। और जब ये जब इंडिया में आती है तो इनके ऊपर ट्रायल किया जाता है कि कि इन्होंने गलती किया है, ब्रिटिश के खिलाफ इन्होंने षड्यंत्र रचा है। लेकिन इंडिया में इंडिया के जो पब्लिक थे उनमें इतना गुस्सा था अंग्रेज़ों के खिलाफ ये ट्रायल होने नहीं देते हैं, सड़कों पर उतर जाते हैं और लास्ट में जो है ब्रिटिश को ब्रिटिशर को झुकना पड़ता है। जो इंडियन नेशनल आर्मी जो थे इसके जो लीडर थे वो थे मोहन सिंह। जब मोहन सिंह और जब सुभाष चंद्र बोस जाते हैं तो सुभाष चंद्र बोस मोहन सिंह जो है ये लीडरशिप किसको देते हैं, सुभाष चंद्र बोस को देते हैं जापान में। और इसके बाद सुभाष चंद्र बोस ही इंडियन नेशनल आर्मी का गाइड करते हैं। और इन्होंने नारा दिया क्या कि दिल्ली चलो, इन्होंने नारे देते हैं कि दिल्ली चलो, कहाँ से, जापान से बोलते हैं कि चलो दिल्ली चलो और ब्रिटिशर को उखाड़ फेंको, ठीक है। और यही देख के जब ब्रिटिशर जो है इंडियन नेशनल आर्मी जब पहुंचती है इंडिया में तो इनके ऊपर केस करता है, मुकदमा करता है। लेकिन जितने भी हमारे लीडर, चाहे महात्मा गांधी हो गए, चाहे जवाहरलाल नेहरू हो, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सब तो वकील थे, है ना। तो बहुत कई वकील जो थे इन्होंने पार्टिसिपेट करते हैं और इनको बचा लेते हैं ट्रायल से। इसमें देखिए page of the constitution negotiation such as Cripps mission, Wavell plan and cabinet mission, ठीक है। उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन आता है, क्रिप्स मिशन कब आता है, तो क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बयालीस में आता है। वेवल प्लान कब आता है, तो वेवल प्लान उन्नीस सौ पैंतालीस में आता है। तो ये लगातार क्यों आ रहे थे, तो ये इसलिए आ रहे थे क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था और इंडिया इनको सपोर्ट नहीं कर रहा था, इंडियन नेशनल कांग्रेस सपोर्ट नहीं करता। जब इंडियन नेशनल कांग्रेस सपोर्ट नहीं कर रहा था तो यहाँ के जो सिपाही हैं, जो सिपाही जो हैं वो लड़ने जाएंगे नहीं जब तक इंडियन नेशनल कांग्रेस कहेगा नहीं। और जो ब्रिटिशर हैं उनके ऊपर बाहर से प्रेशर आ रहा था, जैसे कि अमेरिका से प्रेशर आ रहा था कि किसी भी तरह हाल में करके इंडिया का सपोर्ट जीतो और जो है इनको आज़ादी में वर्ल्ड वार में लड़ने के लिए राज़ी करो, लेकिन ये राज़ी नहीं हो रहे थे, एग्री नहीं हो रहे थे कि नहीं, जब तक कंप्लीट इंडिपेंडेंस का आप, जो है एक्सेप्ट नहीं कीजिएगा तब तक हम आपके खिलाफ लड़ेंगे नहीं। तो मेन रीज़न यही था। और देखिए, और लास्ट में जो है no Congress session was held, ठीक है, जैसे 1940 से 1945 तक कोई congress session हुआ ही नहीं, हुआ ही नहीं। क्यों? जैसे मैंने बताया कि सब लीडर तो अरेस्ट किए गए, चल अरेस्ट हो गए थे, जितने भी मेन लीडर थे वो सबको अरेस्ट कर लिया गया था। तो मेन लीडर क्या करेंगे, मेन लीड कौन करेंगे? तो इस समय जयप्रकाश नारायण और अरुणा असफ अली जो है इन्होंने लीड किया था। और 1946 में जो है मेरठ में सेशन होता है, इसके जो है जेपी जे बी कृपलानी होते हैं। और ये लास्ट सेशन जो है बिफोर इंडिपेंडेंस, तो जो लास्ट सेशन होता है कब का, इंडिपेंडेंस से पहले, हालांकि इंडिपेंडेंस के बाद भी सेशन हुआ है इंडियन नेशनल कांग्रेस का। और इस समय JP Kripalani was the president of India National Congress at the independence. तो जब आज़ादी मिल रहा था ना, तो उस समय कौन थे प्रेसिडेंट, तो वो थे, कौन थे उसके, तो Jayaprakash Narayan, sorry JP Kripalani, sorry Jayaprakash Narayan नहीं, जेपी कृपलानी थे। तो ये आप याद रखिएगा। और ये रहा आज का कम पूरा सेशन, ये कंप्लीट हो गया है। और इसमें जो है सारा मैंने बता दिया, ठीक है। तो ये आप बार बार रिवाइज कीजिएगा तो आपको, ये बार बार रिवाइज कीजिए तो आपको याद हो जाएगा। कम से कम 5 से 10 मरतबा आपको पढ़ना पड़ेगा, है ना, 5 से 10 मरतबा आपको रिवाइज करना पड़ेगा, डेली आपको पढ़ना है, तब जाके ये होगा। ये आप फिर 15 अगस्त को 1947 को हमारा भारत आज़ाद हो जाता है। और जब ये पार्टीशन होता है यार, तो देखिए इससे पहले पार्टीशन होता है, उसमें ज़बरदस्त तरीके से जो, जो राइट होता है, आपने मूवी देखा होगा गद्दर मूवी, उसमें भी कई दिखाया है और भी मूवी में दिखाया है। बहुत ज़बरदस्त एक एक हिंदू मुस्लिम जो एक तरह भाई के रूप में रहते थे, वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं, है ना। और जी इसका किसका दिन था, तो ये दिन था अंग्रेज़ों का, डिवाइड एंड रूल का नीति, वही आज कुछ लीडर भी अपनाते हैं। तो आप जागरूक रहिए, ठीक है। तो बस आज इतना ही। और आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक सपोर्ट शेयर। अगर कोई आपका दोस्त किसी भी state pcs का सब एग्ज़ाम दे रहा हो या कोई भी, तो ये तो सब में आएगा। और मैं अभी घटना चक्र और लूसेंट का सीरीज लाने वाला हूँ, तो आप लगातार बने रहिए। और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन रहता है वो सब हर एग्जाम हर स्टेट में क्वेश्चन रहता है, पूछा हुआ रहता है, तो आप लगातार बने रहिएगा। और आप, आपको कोई सजेशन हो तो वो भी बता दीजिएगा, कमेंट करके कर दीजिएगा, आपका वेलकम है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, थैंक यू. आप करंट अफेयर आप पढ़ सकते हैं, मैंने ऑलरेडी करा दिया हूँ। eduteria का भी सीरीज डालता हूँ, तो अभी एन सी अभी बहुत करना बाकी है दोस्तों, अभी एन सी आर टी का भी सीरीज लाऊंगा ना सिक्स टू ट्वेल्व, तो ठीक है, थैंक यू.